सभी साथियों को नमस्कार। जैसा कि आप सामने देख रहे हैं हमारे चैनल को sir vijay kumar educational channel, जिसके अंदर हम आपको देते हैं एजुकेशनल रिलेटेड वीडियोस, एजुकेशन से रिलेटेड हर एक न्यूज़ और आपके कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से रिलेटेड आपके रिजल्ट या पेपर्स जो कैसे होने हैं उनके रिलेटेड सब्जेक्ट के लिए तैयारी हम इसके अंदर करवाते रहते हैं। साथियों, सबसे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक ये नेक्स्ट एनालिटिक के अंदर अगर हम जाते हैं तो देखिएगा यहाँ पे हमें दिखाई देता है कि नॉट सब्सक्राइब्ड जो हैं व्यूअर्स, उन्होंने 88.2 ने परसेंट ने जो है आप यहाँ पे देखा है हमारी वीडियो को, और जो सब्सक्राइब्ड हैं वो 11.8% ने ही देखा है। तो अगर आप वीडियो को देखते हैं और हमारे चैनल पर विजिट करते हैं तो आप लोगों से ये भी रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आने वाली जो भी वीडियो होंगी आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच जाएं और इससे हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता रहे। वीडियो को शेयर, लाइक, कमेंट करना भी ना भूलें। आज की वीडियो जो है वो है nishtha module 5 FLN का जो प्राइमरी टीचर्स के लिए चल रहा है उनकी प्रश्नोत्तरी पर हम बात करेंगे। तो साथियों चलो वीडियो को शुरू करते हैं। इसके अंदर हम आपको कंप्लीट जो 20 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और अगर आप उसको दोबारा से बंद करके दोबारा खोलते हैं तो आपके सामने अलग से कुछ क्वेश्चंस होते हैं, तो वो सब मिला करके लगभग 40 क्वेश्चंस के लगभग हो जाते हैं। तो उन सब 40 क्वेश्चंस के डायरेक्ट आंसर हम देंगे। इसके अंदर आपको जो दिखाई दे रहे हैं ये ग्रीन के अंदर, वो हमारे क्वेश्चंस के डायरेक्ट आंसर होंगे। हमने इसकी पीडीएफ इसलिए बना ली कि जिससे आपका टाइम थोड़ा सा बच सके और आपको ज़्यादा टाइम भी ना लगे और आपको सर्टिफिकेट nishtha modules FLN के प्राप्त हो जाएं, जो कि 70% मार्क्स लेने के बाद में प्राप्त होते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, बाल वाटिका कार्यक्रम स्कूलिंग के किस स्तर के बच्चों के लिए निर्मित है? तो आंसर हो जाएगा पूर्व प्राथमिक स्तर 3 के बच्चों के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में स्कूली शिक्षा के किस स्तर पर चरण में बच्चों के बीच शिक्षण के न्यूनतम स्तर का उल्लेख है? तो आंसर आ जाएगा प्राथमिक। नेक्स्ट है, प्रवेश विद्या प्रवेश बाल वाटिका कार्यक्रम का मूल उद्देश्य क्या है? तो प्राथमिक कक्षाओं में बच्चों का व्यवधान रहित शिक्षण सुनिश्चित करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्या प्रवेश कार्यक्रम के क्रियान्वयन की अवधि है, तो आंसर हो जाएगा आपका बारह सप्ताह। नेक्स्ट है, मानव जीवन के किस चरण में मस्तिष्क का विकास तीव्रता से होता है? तो प्रारंभिक बाल्यावस्था। बाल वाटिका कार्यक्रम के क्रियान्वयन की अवधि है, तो बाल वाटिका कार्यक्रम की अवधि जो है आपके पास में वो एक वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्या प्रवेश बाल वाटिका में दिए गए सतत मूल्यांकन से शिक्षकों को किस प्रकार सहायता मिलेगी? तो आपके पास में जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सीखने सिखाने से जुड़ी रणनीतियों, खेल की सामग्रियों, गतिविधि के क्षेत्रों आदि को अपनाने और उसे सुधारने में मदद मिलेगी। नेक्स्ट, गतिविधियों, वर्कशीट तथा चित्रों के संदर्भ में शिक्षकों को किस तरह की स्वतंत्रता दी जानी चाहिए? तो आंसर हो जाएगा आपका उसे संशोधित संशोधित करने एवं प्रासंगिक बनाने के संदर्भ में। नेक्स्ट है आपके पास में विद्या प्रवेश एवं बाल वाटिका कार्यक्रम के कार्यान्वयन के लिए निर्धारित दैनिक अवधि घंटों में कितनी है? तो ये होगी प्रत्येक दिन चार घंटे। नेक्स्ट है, पूर्व प्राथमिक तीन के लिए निर्धारित आयु क्या है? तो तीन के लिए क्या हो जाएगी? पाँच प्लस। ध्वन्यात्मक जागरूकता, फोनोलॉजिकल अवेयरनेस का सही उदाहरण क्या है? तो आंसर हो जाएगा तुकांत शब्दों की पहचान करना। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज FLN मिशन का एक भाग है? तो आंसर हो जाएगा विद्या प्रवेश। विद्या प्रवेश एवं बाल वाटिका कार्यक्रम के अंतर्गत कितने विकासात्मक लक्ष्यों को पूरा का समावेश किया गया है? तो आंसर हो जाएगा तीन विकासात्मक लक्ष्य। नेक्स्ट है, बच्चों को निर्देश किस भाषा में दिए जाने चाहिए? तो बच्चों को निर्देश मातृभाषा अथवा ज़्यादातर बच्चे जिस भाषा विशेष से परिचित हों, मतलब वहाँ की लोकल भाषा के अंदर दिए जाने चाहिए। FLN मिशन के दिशा निर्देशों में स्तर तीन के तौर पर उल्लिखित दस्तावेज कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा बाल वाटिका। FLN मिशन का पूर्ण रूप है, तो इसका आंसर हो जाएगा निपुण भारत मिशन। विद्या प्रवेश एवं बाल वाटिका में किस प्रकार की खेल शिक्षण सामग्री का सुझाव दिया गया है? तो आंसर हो जाएगा देश में निर्मित, स्थानीय, कम लागत की अथवा शून्य लागत की सामग्री का। नेक्स्ट है, विद्या प्रवेश एवं बाल वाटिका में मूल्यांकन की किस प्रक्रिया के बारे में बताया गया है? तो आंसर हो जाएगा नियमित, निरंतर, सतत एवं बहुआयामी। नेक्स्ट है, शैक्षणिक शिक्षण में पारगमन गतिविधियों ट्रांजिशन एक्टिविटीज़ का उद्देश्य होता है। तो आंसर हो जाएगा बच्चों को एक गतिविधि से दूसरी गतिविधि तक जाने में सहायता करना। नेक्स्ट है, विद्या प्रवेश कार्यक्रम स्कूलिंग के किस स्तर के बच्चों के लिए तैयार किया गया है? तो आंसर हो जाएगा कक्षा एक में प्रवेश लेने वाले बच्चों के लिए। नेक्स्ट है, डीआईवाई से क्या तात्पर्य है? तो आंसर हो जाएगा स्वयं करें, डू इट योरसेल्फ. नेक्स्ट है, गतिविधियों में संतुलन का सही उदाहरण क्या है? तो आंसर होगा शिक्षक द्वारा आरंभ की गई एवं बच्चे द्वारा आरंभ की गई गतिविधियां। नेक्स्ट है आपके पास में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 इस बात का समर्थन करती है कि बच्चों की शिक्षा खालिस्तान जारी रहनी चाहिए। तो कब जारी रहनी चाहिए? पूर्व प्राथमिक स्तर से लेकर प्रारंभिक प्राथमिक कक्षाओं तक। ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, विकासात्मक लक्ष्य एक के अंतर्गत आने वाले कौशल एवं अवधारणाएं कौन सी हैं? आंसर होएगा स्वयं के प्रति जागरूकता, सामाजिक रूप से वांछनीय व्यवहार, स्वास्थ्य, पोषण, स्वच्छता, स्वयं की सुरक्षा एवं गत्यात्मक कौशल। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। साथियों, आप जब अगर क्वेश्चंस को एक बार करने के बाद में कंप्लीट मार्क्स नहीं पाते हैं तो आप सर्टिफिकेट भी प्राप्त नहीं कर पाते हैं। इसके अंदर हमने जो क्वेश्चंस लिए हैं वो आपको आपकी प्रश्नोत्तरी में आगे पीछे मिल सकते हैं।
तो इसलिए आप इनका स्क्रीनशॉट लेकर के भी रख सकते हैं, जिससे कि आपको पता लग जाए कि कौन से क्वेश्चंस का क्या आंसर है, या आप इनको एक कॉपी पेन के ज़रिए लिख लीजिएगा, जिससे कि आपको आसानी हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। विद्या प्रवेश एवं बाल वाटिका कार्यक्रम के अंतर्गत गतिविधियों तथा वर्कशीट अथवा सीखने सिखाने से जुड़े अनुभवों का विकास किया जाना चाहिए। तो आंसर हो जाएगा तीनों विकासात्मक लक्ष्यों के इर्द गिर्द। नेक्स्ट है, बच्चों को वर्कशीट कब दी जानी चाहिए? तो गतिविधि के आरंभ होने के समय वर्कशीट दी जानी चाहिए। नेक्स्ट है, बच्चों की एक से अधिक मातृभाषा घर की भाषा होने की स्थिति में शिक्षक से क्या करने की अपेक्षा की जाती है? तो शिक्षक से क्या अपेक्षा की जाती है? छात्रों को कक्षा में अधिक से अधिक भाषाओं को अभिव्यक्ति के माध्यम के रूप में उपयोग किए जाने की स्वतंत्रता देना। नेक्स्ट है, पोर्टफोलियो से क्या तात्पर्य है? प्रत्येक बच्चे द्वारा किए जाने वाले कार्यों का संकलन, ये आपका उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके पास में, बच्चों के विकास का मूल्यांकन करने एवं उसका रिकॉर्ड रखने के लिए मूल्यांकन संबंधी कार्य योजना के कितने स्तरों के बारे में सुझाया गया है? तो आंसर होगा तीन, तीन स्तरों के बारे में सुझाया गया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि दी गई साप्ताहिक कार्य योजना के अनुसार दैनिक दिनचर्या गतिविधि में शामिल है? तो आंसर होगा परस्पर अभिवादन एवं मिलना, सर्किल टाइम और निर्बाध संप्रेषण। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन सा संघटक भाषा और साक्षरता को उसके पूर्ण रूप में व्यक्त करता है? तो आंसर होगा मौखिक पढ़ना एवं लिखना। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मुक्त खेल फ्री प्ले क्या है? तो आंसर हो जाएगा बच्चे द्वारा की गई गतिविधि। नेक्स्ट पे चलते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में दी गई बुनियादी अवस्था में शामिल आयु वर्ग है। तो बुनियादी अवस्था में जो आयु वर्ग है शामिल वो 3 से 8 वर्ष के हम बुनियादी अवस्था आयु शामिल है मान सकते हैं। तो ये आपके पास में आंसर हो जाएंगे। दोस्तों फिर से आप लोगों से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे कि हमें थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार शिक्षण के न्यून स्तर से उत्पन्न संकट किन दो पहलुओं को रेखांकित करता है? तो आंसर आ जाएगा बुनियादी साक्षरता और संख्या ज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 शुरुआती कक्षाओं में बच्चों को किस प्रकार के क्रियाकलाप के अवसर दिए जाने की बात करती है? तो आंसर हो जाएगा सृजनात्मक, जिज्ञासात्मक, आयु एवं विकास के अनुरूप। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्या प्रवेश एवं बाल वाटिका कार्यक्रम केंद्रित है, तो किस पर केंद्रित है? कौशलों एवं अवधारणाओं के विकास पर केंद्रित है। नेक्स्ट होगा, साप्ताहिक कार्य योजना से क्या तात्पर्य है? तो एक सप्ताह में कार्यान्वित की जाने वाली गतिविधियों की दिनवार योजना को साप्ताहिक कार्य योजना कहा जाता है। तो नेक्स्ट हो जाएगा आपके पास में, गतिविधि रुचि क्षेत्रों का मुख्य उद्देश्य बच्चों को निम्नलिखित के लिए अवसर प्रदान करना है। तो आंसर हो जाएगा निर्बाध रूप से खेलना, भरपूर खेलना, फ्री प्ले, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में प्री स्कूल स्तर 3 के लिए उपयोग की गई पारिभाषिक शब्दावली क्या है? तो आंसर आएगा बाल वाटिका। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये थी छोटी सी वीडियो आप लोगों के लिए। Thanks for watching. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।